Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो देखिए गाइस, 2 जून का जो आपका एग्ज़ाम है उस एग्ज़ाम के लिए जो महत्वपूर्ण सामान्य विज्ञान के प्रश्नोत्तर है इस सीरीज़ में दिए गए हैं। अब ये सीरीज़ ऐसे ही कंटिन्यू रहेगी। तो कौन-कौन से पदों की वो परीक्षा है ज़रा मैं आपको बता दूं, ठीक है। तो जैसे कि आप यूके ट्रिपल एस सी के ऑफिशियल नोटिफिकेशन का हिस्सा है ये देखिए। पद नाम प्रयोगशाला फार्मेसी, मत्स्य निरीक्षक, निरीक्षक रेशम, अतिदर्शक प्रदर्शक रेशम, सहकारिता पर्यवेक्षक, मधु विकास निरीक्षक वर्ग 2। इसका जो पाठ्यक्रम होगा इंटरमीडिएट स्तर का रसायन, वनस्पति, जंतु विज्ञान, ध्यान रखेंगे केमिस्ट्री, बॉटनी एंड बायोलॉजी से समान क्वेश्चन आएंगे। मतलब आपका 100 नंबर का पेपर होगा तो 100 बाई थ्री कर लीजिए आप, 33 क्वेश्चन ईच मान के चलिए, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस है इस एग्ज़ाम का। तो इसके लिए तभी मैंने आज यहाँ पे एक सीरीज शुरू किया जिसमें हम सामान्य विज्ञान के जो केमिस्ट्री से, बॉटनी से और बायोलॉजी से होंगे तो महत्वपूर्ण टॉप क्वेश्चनों को पढ़ेंगे जब तक ये एग्ज़ाम है। ये एग्ज़ाम 2 जून को होना है, अभी भी 2 हफ्ते पूरे बचे हैं आपके पास। लगातार इस सीरीज को दूंगा तो आपको काफ़ी इंप्रूव होगा और काफ़ी अच्छा स्कोर आप कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करेंगे। तो देखिए इसमें मिक्स क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, केमिस्ट्री, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान के एक साथ मैंने सभी का कॉम्बिनेशन किया है यहाँ पे। तो चलिए शुरू करेंगे। पहला है देखिए, मानव शरीर में ऑक्सीजन की औसत मात्रा कितनी होती है? तो ऑक्सीजन की जो औसत मात्रा होती है ह्यूमन बॉडी में 65% होती है ये। अगला देखिए, भारी जल की खोज किसने की थी? ठीक है, तो भारी जल जिसको बोला जाता है डी टू ओ, ध्यान रखेंगे डी टू ओ बोला जाता है इसको, और इसका यूज होता है परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में। इसकी खोज की थी एच सी यूरे ने 1931 में, और इनका संबंध है यूएसए से, ठीक है, ध्यान रखेंगे। श्वेत रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहाँ पे होता है? ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए तो डब्ल्यू बी सी की बात हो रही है यहाँ पे, व्हाइट ब्लड सेल्स, इनका निर्माण होता है लसिका पर्व एवं अस्थि मज्जा मतलब बोन मैरो में। जीवों के विकास का सिद्धांत किसने दिया था? तो जीवों के विकास का सिद्धांत देने वाले वैज्ञानिक थे डार्विन। मानव शरीर में हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन जो मिलता है मानव शरीर में वो लाल रुधिर कणिकाओं में होता है, ठीक है, आरबीसी में, रेड ब्लड सेल्स में होता है। और हीमोग्लोबिन का जो मुख्य घटक है वो क्या होता है? लोहा होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और इसी के कारण देखिए रक्त का रंग भी लाल होता है। कई बार क्वेश्चन पड़ता है, हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त का रंग लाल दिखाई देता है। सभी आनुवंशिकताओं का संचालन कौन करता है? तो आनुवंशिक जो क्रियाएं होती हैं सभी, इनका संचालन करते हैं डीएनए, ठीक है, डीएनए। डीएनए का फुल फॉर्म भी मैंने आपको कई बार बताया था। सामान्य विज्ञान वाली सीरीज आप जरूर वॉच करें। जो लोग भी एग्जाम देने जा रहे हैं वो सामान्य विज्ञान के अभी तक जितने भी मैंने टॉपिक दिए हैं मैं भी शेयर कर दूंगा उस प्लेलिस्ट को कम्युनिटी टैब में, आप ज़रूर वॉच कीजिएगा। डीएनए का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ठीक है। कोशिका की खोज कब और किसने की थी? तो देखिए कोशिका सबसे छोटी इकाई है, इसकी खोज की थी रॉबर्ट हुक ने 1665 में, 1665 में। जीवाणु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? बैक्टीरियोलॉजी की यहाँ पे बात हो रही है, तो फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी ल्यूवेनहॉक।
तंबाकू में पाए जाने वाला विषैला पदार्थ कौन सा होता है? तो देखिए टोबाको में होता है निकोटीन। प्राकृतिक रबर को सल्फर के साथ गर्म करने की विधि क्या कहलाती है? तो इंटर जिन्होंने केमिस्ट्री पढ़ी है उनको ये आंसर आना चाहिए। प्राकृतिक रबर को जब सल्फर के साथ गर्म किया जाता है तो ये प्रोसेस कहलाती है वल्कनीकरण, ठीक है। इसमें क्या होता है, देखिए जो प्राकृतिक रबर होता है सल्फर के साथ गर्म करने पर इसमें तिर्यक आबंध बनते हैं, जिसके कारण रबर की जो प्रत्यास्थता होती है, टिकाऊ क्षमता होती है, वो इंक्रीज होती है। अगला देखिए सबसे प्रबल अम्ल कौन सा है? तो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा होता है? ट्राइक्लोरो एसिटिक अम्ल। नेक्स्ट देखिए कौन सी अक्रिय गैस यौगिक बना सकती है? तो कौन सी ऐसी इनएक्टिव गैस है या जो यौगिक बना सकती है, ठीक है। तो ये होती है जीनॉन, ध्यान रखेंगे जीनॉन ऐसी गैस होती है। और बात करूँ मैं नोबल गैस कौन सी होती है, ठीक है, तो नोबल गैस आदर्श गैस होती है हीलियम। हीलियम गैस देखिए रंगहीन होती है, स्वादहीन होती है और साथ ही अक्रिय गैस भी होती है और काफ़ी आइडल मानी जाती है, इसलिए इसको नोबल गैस की कहा जाता है, नोबल गैस में रखा जाता है। तो आपको याद रखना कौन सी अक्रिय गैस है जो यौगिक बना सकती है। देखिए अक्रिय गैस है वैसे रिएक्शन नहीं करते, लेकिन जीनॉन एक ऐसी गैस है जो यौगिक बना सकती है। डीएनए की संरचना की खोज किसने की थी? तो डीएनए की जो द्विगुणित कुंडली वाली जो श्रृंखला थी इसकी खोज करने का श्रेय जाता है वॉटसन एवं क्रिक को 1953 में। मानव शरीर में ताप, भूख, पानी एवं संतुलन को कौन विनियमित करते हैं? तो देखिए हमको जो भूख लगती है, पानी प्यास लगती है और जो बैलेंस रहता है हमारी बॉडी का, इनको संचालित, इनको कंट्रोल कौन करता है? हाइपोथैलेमस। वायरस क्या है? तो वायरस होती है सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी। माध्यम मिलेगा तो सजीव हो जाएंगे, माध्यम नहीं मिलेगा तो निर्जीव हो जाएंगे वायरस। मानव शरीर में श्वसन कार्य का केंद्रीय नियंत्रण किससे होता है? तो श्वसन कार्य का जो केंद्रीय नियंत्रण होता है ह्यूमन बॉडी में, ये मेडुला ऑब्लांगेटा में होता है। मेडुला ऑब्लांगेटा मस्तिष्क में है इसका, ठीक है, आधार, ध्यान रखेंगे। अगर देखिए जीन की कार्यात्मक इकाई को क्या कहा जाता है? तो जीन की कार्यात्मक इकाई कहलाती है सिस्ट्रॉन। पौधों की वृद्धि मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो देखिए पौधों की जो मेजरमेंट कर सकता है यंत्र कि कितने पौधे में ग्रोथ हुई है। जब हम छोटा बीज बोते हैं, बीज के बाद पौधा बड़ा होता है, ग्रोथ होती है, तो उसकी ग्रोथ को चेक करने के लिए कैस्कोग्राफ का यूज किया जाता है, ठीक है। और कैस्कोग्राफ जो ये इंस्ट्रूमेंट है इसको डेवलप करने का श्रेय जाता है किसको? जगदीश चंद्र बसु, जो कि एक महान वैज्ञानिक थे हमारे देश के, और उन्होंने ही पहली बार पता लगाया कि पौधे सजीव होते हैं, पौधों में भी जीवन होता है, ठीक है, जगदीश चंद्र बसु। हैलोजन वर्ग में सबसे अधिक क्रियाशील पदार्थ कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा एक्टिव जो हैलोजन वाला सीरीज में रखा जाता है ये होता है फ्लोरीन, ठीक है। हैलोजन जो वर्ग होता है ये वर्ग सेवनटीन के तत्व होते हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये स्वाद में नमकीन होते हैं और काफ़ी क्रियाशील माने जाते हैं हैलोजन वर्ग में। फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया।
अगला देखिए, किस गैस का अन्य नाम मार्स गैस है? तो मार्स गैस बोला जाता है मीथेन को, सी एस फोर, ठीक है, मार्स गैस बोला जाता है। धान के खेतों में ही काफ़ी मीथेन गैस निकलती है। पशुओं के जुगाली करने पर भी मीथेन गैस निकलती है। गोबर गैस संयंत्र में मीथेन गैस होती है। तो मीथेन गैस काफ़ी जगहों पे देखिए क्वेश्चन बनता है। कोयले की खदानों में मीथेन गैस का भी विस्फोट हो जाता है कभी कभी। मंगल ग्रह पे कौन सी गैस है? मीथेन गैस है, इसलिए मार्स गैस भी कहा जाता है इसको, ठीक है। मंगल में पूरा, मार्स में पूरा मीथेन ही मीथेन है। अगर देखिए पाश्चुराइजेशन में दूध को कितने डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है? तो पाश्चुराइजेशन वो मेथड होती है जिसके कारण दूध संरक्षित रहता है अगले काफ़ी दिनों तक। जैसा आप बाजार में जो दूध लाते हैं डेयरी से, ठीक है, पैकिंग पैकेजिंग वाला दूध, तो उसमें पाश्चुराइजेशन पाश्चुराइजेशन मेथड की जाती है। दूध को एक नियमित ताप पर गर्म किया जाता है जिसमें उसमें जो उत्पन्न जो बैक्टीरिया होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। तो तिरसठ डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है दूध को, ठीक है, और इसी क्रिया को कहा जाता है पाश्चुराइजेशन। तो आपने कभी भी दूध का पैकेट लिया होगा, उसमें देखा होगा पाश्चुराइज्ड मिल्क लिखा होता है, ठीक है। और दूध से दही बनने में जो सहायक बैक्टीरिया होता है वो होता है लैक्टोबैसिलस, ध्यान रखेंगे, ठीक है। दूध से दही बनना कौन सी क्रिया है? रासायनिक क्रिया है। पके हुए आम और पपीता में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो पका हुआ जो आम होता है एंड पपीता होता है उसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। विटामिन ए का अगर मैं आपको रासायनिक नाम पूछूँ तो क्या होता है? रेटिनॉल, ठीक है। विटामिन ए की कमी से देखिए आंखें कमज़ोर हो जाती हैं, रतौंधी हो जाता है। अगला देखिए, किस विटामिन से कार्बोहाइड्रेट का उपापचयन होता है? तो कार्बोहाइड्रेट का उपापचयन करने वाला जो विटामिन है वो है विटामिन बी वन, जिसको हम जानते हैं थायमीन नाम से, ठीक है। विटामिन बी वन को थायमीन कहा जाता है। ऊष्मा का तथा विद्युत का सर्वोत्तम चालक कौन है? तो देखिए ऊष्मा मतलब हीट और इलेक्ट्रिसिटी का जो सर्वोत्तम चालक धातु है वो है चांदी। चांदी का अगर सिंबल आएगा तो एजी याद रखना आप। मूत्र का रंग हल्का पीला होने का कारण क्या है? तो यूरिन का जो रंग होता है हल्का पीला होता है, येलो होता है। क्यों होता है ऐसा रीजन? क्योंकि उसमें यूरोक्रोम की उपस्थिति होती है, ठीक है। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखें। प्रोटीन को एकत्रित करने वाला अम्ल है, तो प्रोटीन को पूरी बॉडी में जो प्रोटीन होता है प्रोटीन को एकत्रित करता है, तोड़ता है, वो होता है अमीनो एसिड, ठीक है, अमीनो अम्ल। अस्थियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो अस्थियों का अध्ययन मतलब स्टडी ऑफ बोन्स, ये कहलाती है ऑस्टियोलॉजी। पेस मेकर का संबंध किससे होता है? तो पेस मेकर का संबंध है हृदय से। और देखिए डायलिसिस पूछ लिया जाता है कभी कभी, डायलिसिस का संबंध किससे है? किडनी से, वृक्क, ठीक है। देखिए जब किडनी फेल हो जाती है तो किडनी का जो कार्य होता है वो इंस्ट्रूमेंटल किया जाता है, इसी मेथड को डायलिसिस बोलते हैं। और पेस मेकर का संबंध देखिए जब हार्ट एक निश्चित जितना हार्ट को धड़कना चाहिए प्रति मिनट, उससे कम अगर हार्ट की स्पीड हो जाती है कोलेस्ट्रॉल वगैरह रीजन होने की वजह से, तो मनुष्य में पेस मेकर लगाया जाता है हार्ट में, ठीक है, जिससे उसकी जो हृदय गति है वो मेंटेन रहती है। तो पेस मेकर हृदय से संबंधित है। भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के रिसाव से हुई थी? ये तो एवरग्रीन क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, SSC Railway अन्य एग्जाम में भी। तो भोपाल गैस त्रासदी में जो गैस रिसी थी वो थी मिथाइल आइसोसाइनेट, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
वृक्क की कार्यात्मक इकाई क्या है? तो वृक्क किडनी की यहाँ पे बात हो रही है। देखिए किडनी का मेन काम क्या होता है बॉडी में? आ, किडनी का जो मेन काम होता है ह्यूमन बॉडी में वो होता है आ, ब्लड का प्योरिफिकेशन, ठीक है, ब्लड को प्योरीफाई करना, ध्यान रखेंगे। और जो वृक्क की कार्यात्मक इकाई होती है वो नेफ्रॉन होती है, वृक्काणु। अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ठीक है, तो अंगूर में मिलता है टार्टरिक अम्ल। थोड़ा याद रखें कि नींबू में कौन सा अम्ल होता है और आपका इमली में कौन सा अम्ल होता है, ठीक है, सेब में कौन सा, सेब में देखिए मैलिक एसिड होता है, थोड़ा महत्वपूर्ण है, इसको याद रख लें। सेब में मैलिक एसिड होता है और नींबू वंशीय फल जितने भी होते हैं नींबू वंशीय फल में आपका साइट्रिक अम्ल होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और अंगूर में होता है आपका टार्टरिक अम्ल। गोताखोर समुद्र में सांस लेने के लिए कौन सी गैस उपयोग करते हैं? तो देखिए जो गोताखोर समुद्र में जाते हैं कभी किसी चीज़ की खोज के लिए, तो उनके जो सिलेंडर होते हैं, सिलेंडर में ऑक्सीजन तथा हीलियम होती है। ऑक्सीजन और हीलियम का वहाँ पे मिक्सर गैस होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए जैसे जैसे वो समुद्र के नीचे जाएंगे तो उन पे दाब बढ़ते जाएगा, ठीक है। अगर केवल ऑक्सीजन डाला जाए सिलेंडर में तो बॉटम में जाके उनकी नसें फट सकती हैं, ठीक है, दाब अधिक होने के कारण। तो हीलियम क्या करता है, ये तनुकारी का काम करता है यहाँ पे, ठीक है, मतलब रक्त को पतला कर देता है वहाँ पे। जब गोताखोर नीचे जाता है और ऑक्सीजन में अगर हीलियम घुली हो, ये श्वसन किया जाए तो रक्त जो होता है वो पतला हो जाता है, जिससे मेंटेन रहता है, गोताखोर पे कोई प्रेशर नहीं पड़ता। इसलिए हमेशा गोताखोर का जो सिलेंडर होता है उसमें ऑक्सीजन तथा हीलियम गैस डाली जाती है, ध्यान रखेंगे। शरीर में आरबीसी की संख्या ज्ञात करने के लिए किस यंत्र का उपयोग होता है? ठीक है, तो आरबीसी मैं बता चुका हूँ रेड ब्लड सेल्स, और इसकी संख्या ज्ञात करने के लिए हीमोसाइटोमीटर का यूज किया जाता है। रक्त में कितने प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं? तो देखिए जो हमारा रक्त होता है, ब्लड होता है, इसमें दो पदार्थ होते हैं मेनली, एक होता है प्लाज्मा और दूसरा होता है रुधिराणु, ठीक है। रुधिराणु को मैं इंग्लिश में बोलूँ तो प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स। अब जब देखिए अभी जो सीज़न आ रहा है बरसात का, यहाँ पे जब मच्छर काटता है तो डेंगू हो जाता है ना, तो डेंगू रोग में यही जो रुधिराणु होते हैं इनकी संख्या में कमी आ जाती है, प्लेटलेट्स में कमी हो जाती है। सब अगर टाइम पे इलाज ना मिले तो रोगी की उपचार के दौरान मौत भी हो सकती है, ठीक है। तो दो महत्वपूर्ण पदार्थ हैं रक्त में, ध्यान रखेंगे, प्लाज्मा और रुधिराणु। पॉलीथीन किसका बहुलक है? तो पॉलीथीन जिसका हम दैनिक जीवन में काफ़ी उपयोग करते हैं, ये बहुलक है एथिलीन का। अगर सूत्र पूछा जाता है तो सी टू एच फोर। किस पदार्थ में रबड़ आसानी से घुल जाता है? तो देखिए रबड़ तो आपने देखा है, रबड़ घुलना मुश्किल काम है, लेकिन एक ऐसा पदार्थ भी होता है जिसमें रबड़ घुल जाता है, ये होता है कार्बन डाइसल्फाइड। पीलिया रोग के लिए उत्तरदायी जीवाणु कौन सा है? तो किस जीवाणु के कारण जॉन्डिस होता है? तो यह है लेप्टोस्पायरा इकेट्रोहेमर्जी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, लेप्टोस्पायरा इकेटेरोहेमर्जी। और कभी-कभी आपका टाइफाइड का भी पूछ लेता है, ठीक है, तो टाइफाइड किस के कारण होता है? तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, टाइफाइड रोग के लिए जो उत्तरदायी जीवाणु है वो कौन सा है।
भारत का पहला नगर जहां डायनासोरियम खोला गया है, तो ये करंट अफेयर था लास्ट ईयर का, एक दो साल पहले का। तो भारत का पहला नगर बना अहमदाबाद, जहाँ पे डायनासोरियम खोला गया। अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को क्या कहा जाता है? तो देखिए धातु का, धातु संबंधी जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक है ये आपको आपके एनसीईआरटी बुक्स में दिए गए हैं, जहाँ पे आप देखते हैं धातुओं को कैसे शुद्ध किया जाता है, ठीक है। तो अयस्कों में जो उपस्थित अशुद्धि होती है इसको गैंग कहा जाता है, ठीक है। और कितने प्रकार की भट्टियाँ होती है ये भी आपने पढ़ा होगा अपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, तो इसको एक बार आप रिपीट कर लें अगर आपके पास बुक्स है एनसीईआरटी की, तो काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है धातु एवं अयस्क वाला। किसे रणनीतिक धातु भी कहा जाता है? तो रणनीतिक धातु बोला जाता है टाइटेनियम को। अरबी में कसैलेपन का कारण क्या होता है? तो देखिए अरबी हमारे पर्वतीय क्षेत्रों में काफ़ी होते हैं। अरबी की सब्जी आपने खाई होगी, अगर वो अच्छे से ना पके तो मुंह में एक कसैलापन लगता है, खुजली टाइप की होती है अंदर, ठीक है। और ये कसैलेपन का कारण होता है इसमें उपस्थित calcium oxalate. Indian agriculture statistics research institute I A S R I का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ठीक है, तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। इंडियन इंस्टीट्यूट, माफ़ कीजिएगा, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हॉर्टिकल्चर किस देश में स्थित है? तो देखिए हॉर्टिकल्चर का जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है ये स्थित है ब्राज़ील में। ब्राज़ील जो कि एक साउथ अमेरिकन देश है। बाथरूम फ्रूट किसे कहा जाता है? तो देखिए आम को बाथरूम फ्रूट या आभासी फल भी बोला जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए कौन सा ऊतक रोग विज्ञान संबंधी नैदानिक माध्यम है? ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब जो नेक्स्ट पार्ट आने वाला है, नेक्स्ट पार्ट में आपको ऐसे नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो जिनकी लैंग्वेज ही समझ में नहीं आएगी आपको, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन बनने वाले हैं परीक्षा में, ध्यान रखेंगे। जो इजी क्वेश्चन है वो भी आएंगे, मॉडरेट भी आएंगे, लेकिन टफ क्वेश्चन भी काफ़ी आएंगे इस एग्जाम में, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। कौन सा ऊतक रोग विज्ञान संबंधी नैदानिक माध्यम है, ठीक है। तो ऊतक रोग विज्ञान संबंधी जो माध्यम है वो कौन सा है, किस में होता है, ये पूछा जा रहा है। तो बायोप्सी बोलते हैं इसको, ठीक है। ऊतक रोग विज्ञान संबंधी जो शाखा है ये बायोप्सी कहलाती है, नैदानिक माध्यम बायोप्सी कहलाता है इसका। मरणोपरांत शव परीक्षा में निम्न में से किस में शरीर ऊतकों की जांच की जाती है? देखिए अगर मरणोपरांत मतलब जो डेड बॉडी होती है, डेड बॉडी के अगर, अगर ऊतकों की जांच करनी हो तो ये किस में होता है? तो ये कहलाती है ऑटोप्सी, ठीक है। तो ऑटोप्सी के अंतर्गत क्या होता है, शव परीक्षा में शरीर ऊतकों की जांच होती है, समझ पाए होंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे आज सामान्य विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। और देखिए मैं लगातार इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखूंगा, आपको केमिस्ट्री, बायो और बॉटनी तीनों के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं अच्छे से मैं रटाऊंगा। आप बार बार रिवीजन करें और बार बार इनको नोट कीजिए, आप पढ़ते रहिए, ठीक है, तब जाके आपका एग्जाम में बिल्कुल भी कन्फ्यूजन नहीं होगा। देखिए मैं बाकी परीक्षाओं के लिए भी कोशिश करूंगा जल्दी आपको स्टडी मटेरियल उपलब्ध कराऊं। So thank you for watching guys, अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्टडी करें। कोई डाउट या क्वेरी हो तो देखिए मैसेज में कमेंट, यहाँ पे जो यूट्यूब में कमेंट करते हैं आप, कमेंट उतने पढ़ने संभव नहीं है, तो आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हैं हमारे फेसबुक पेज पे, Devbhoomi Career Point के मैसेज बॉक्स में जाइए, मेरे को मैसेज कीजिए, I will reply you soon. So thank you for watching, please do like and share, take care, bye bye.